चाहर के आयोध्यानगर के भूमने ले आउट स्टियЗд पुलियाग की सिद रअलिय तो रगतना को नेयुदा दे सकता है। पुलियाग की सइड वाली रेलिंग भी तूड़ गही है तो पुलियों पर गड़ा है। आयोध्या नगर के धोम ने ले आउट में नाली पर पुलिया है यह रास्ता खराब हो चुका है यह रास्ता धसने की शक्यता काफी दिनों से थी लेकिन लोग प्रतिनिद्यों की ओर से किसी भी तरह की दखल नहीं ली गई गुरबार की रात में इस रास्ते से गाड़ी जा रही थी उसी समय एक तरफ से ये रोड ठस गया जिसे बड़ी दुरगटना होते होते तली है यहाँ के नागरी को को बर्सात के दिनों में काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है इसलिए यह रास्ता जल से जल बनाने की मांग नागरी को सहित कॉंग्रेस के युश्योवन तलहार ने की है धौमने ले आउट में जो पुलिया है वो काफी पुराना पुलिया है जिसकारण यह रास्ता धस गया है इसलिए बस्ती के लोगों की मांग है कि नया पूल बनाया जाए हाँ फार जुना पूल आए और इतना फार मोठा प्रमाने महादुक आए गेला दोन दुस्ता पास न मुश्यदा पाउसा मूने इथे जवड़ पास अरदा पेक्षा जास्ता पूल जो आए और रस्ता अरदा खसुन गेलेला है या भागयतला लोकांची मागनी आए कि इथे नवयनी पूल तेयार करून नविन काम कराला पाए जे परन्तु आता नुकतस में इंजिनेर साहब आशी बोलो तैनसा समणना है कि आमी तात पूल जयाकला उन काम करना रहे परन्तु वस्तितला लोकांचा विरोदा है आणि माज़सुदा विरोदा की तात पूरत काम न करता इसा पर्मनन सोलोशन काड़ा ला पाए जे तया करता है पूर्ण रस्ता जो पूर्ण रिमय करून नविन पूल टाकला पाए जे अशी मागनी आए आणि माज़े सरों सहकारी आयुकत याना बेट देना रहो आणि ह पूलाट से काम कुरून घहना से परेत्न करना रहा है शेहर में हर जगे सीमेंट के रोड बनाये जा रहे है ऐसे में शेहर के परिसरों बस्ती के रास्तों पर भी प्रशासन ध्यान देता कि रास्तों के कारें दुरगटनाए ना हो कैमेरा परसन वीरेंटर खोबरागड़े के साथ शितिजादेश मुक के रिपोर्ट इन बीस ये नियूज नाखपूर